Hello students, welcome to my channel Mathematics Studies. आज हम B A Bsc 3rd sem की बुक पीडी के चैप्टर नंबर फर्स्ट के एक्सरसाइज 1.2 के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस करेंगे। देखो क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। हाफ हमारे हो गए थे, हाफ रहते हैं, हाफ हम इस वीडियो में कर लेंगे। ओके, कि obtain partial differential equation by eliminating the arbitrary function. वही हमें क्या करना है इस चैप्टर के अंदर, आर्बिट्रेरी फंक्शंस को एलिमिनेट करना है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस फंक्शन को एलिमिनेट जो हमें दे रखा है f of x square plus y square z minus x y equals to zero. तो हमारी जो गिवन इक्वेशन है वो इस तरीके की दे रखी है। अब जो हमारे फंक्शन है वो कॉम्प्लेक्स टाइप का है, तो हम क्या कर लेंगे इसके अंदर, इसको तो यू लेट कर लेंगे और इसको कर लेंगे वी, जैसे हमने एग्जांपल्स में करा था, मैंने आपको अच्छे से सिखा रखा है, ठीक है। तो इसको हमने क्या लेट कर लिया, यू, तो u equal to x square plus y square, और इसको हमने क्या लेट कर लिया, v, z minus of x y, ठीक है। अब फिर हम क्या करते हैं, उसका रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करते हैं, एक्स के रिस्पेक्ट में और वाई के रिस्पेक्ट में हम डेरिवेटिव करते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, इस वाली इक्वेशन का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे, फिर वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे। अब देखो हमारा जो एफ है वो फंक्शन किस चीज़ का हो गया, यू और वी का, ठीक है। इस तरीके से यू वी फंक्शन हमारे फर्दर हो गए, जैसे एक्स वाई और जेड की, है ना, इस तरीके से हो गए हमारे एक्स वाई जेड के। तो अब हम जब डेरिवेटिव करेंगे तो किस तरीके से होगा, पहले एफ का यू के रिस्पेक्ट में, ठीक है, फिर यू का एक्स के रिस्पेक्ट में, राइट, इस तरीके से ही होगा ना। तो देखो कैसे है हमारा डेरिवेटिव, अगर हम करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इसके अंदर एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो देखो क्या होगा, एफ का पहले यू के रिस्पेक्ट में और फिर यू किसके इक्वल है, इसके इक्वल है। एफ का पहले यू के रिस्पेक्ट में, फिर यू का एक्स के रिस्पेक्ट में, यू का, अब क्योंकि वाई के रिस्पेक्ट में तो हम कर नहीं रहे हैं तो ये हमारा नहीं है। उसके बाद जो हमारे यू का किसके रिस्पेक्ट में होगा, z के रिस्पेक्ट में। z फर्दर हमें पता है एक्स वाई पे डिपेंडेंट होता है, तो हमारा क्या हो जाएगा, जैसे curl u upon curl z, curl z upon curl x. देखो जैसे एफ हमारा फंक्शन है यू वी का, यू वी हमारा आगे फंक्शन हो जाएगा एक्स वाई जेड में, इस तरीके से। अगर जेड को हम ले तो एक तरीके से एक्स वाई का फंक्शन ही होता है। अगर हम देखें एफ का यू के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करें तो वो क्या होगा, कर्ल एफ, सॉरी एफ का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करें तो क्या होगा, curl f upon curl u, फिर क्या होगा इनटू में curl u upon curl x plus curl u upon curl z into में curl z upon curl x, और वाई का तो इसमें क्या हो जाएगा, ज़ीरो ही हो जाएगा। अगर हम वाई का अब एफ वाली वी का भी तो करेंगे ना एक्स के रिस्पेक्ट में, तो curl f upon curl v into में curl v upon curl x, y का क्या हो जाएगा इसमें भी zero, curl v upon curl z into curl z upon curl x, ठीक है। इस तरीके से हम क्या करेंगे, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो कर दो curl f upon curl u into curl u upon curl x plus curl u upon curl z into curl z upon curl x plus curl f upon curl v into curl v upon curl x plus curl v upon curl z into curl z upon curl x, ठीक है। तो हमें ये पता चल गया जब हम एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो इस तरीके से आएगा। सिमिलर अगर हम वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो एफ हमारा किस चीज़ का फंक्शन है, यू और वी का। यू और v further x Y Z के फंक्शन है, इस तरीके से एक्स वाई जेड। अब देखो अगर हम इसका वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो curl f upon curl u into में curl u upon curl x तो करेंगे ही नहीं क्योंकि इसका तो ज़ीरो हो जाएगा। तो curl u upon curl y plus curl u upon curl z into curl z upon curl y, similar curl f upon curl v into में क्या हो जाएगा इसका तो zero, curl v upon curl y plus curl z upon sorry curl v upon curl z into में curl z upon curl y, ठीक है। तो हमारा ये हो गया इस तरीके से। अब हमें पता चल गया कि जो एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है वो इस तरीके से हमारी टर्म आएगी। तो अब देख लो बस curl u upon curl x की वैल्यू क्या है, यहाँ से curl u upon curl x निकालो क्या आ जाएगा टू एक्स। तो यहाँ पे जो वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दी टू एक्स, ठीक है। और कर्ल अगर हम curl u upon curl z निकालें तो इसमें तो जेड है ही नहीं, तो क्या हो जाएगा ज़ीरो, तो पूरी टर्म ज़ीरो हो जाएगी। Plus curl f upon curl v into curl v upon curl x, इसका एक्स रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करो तो क्या आ जाएगा माइनस ऑफ वाई, तो यहाँ पे जो वैल्यू है वो क्या आ गई माइनस ऑफ वाई, ठीक है। उसके बाद हमारे curl v upon curl z निकालो, वी का जेड के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, तो यहाँ पे हो गया वन। उसके बाद क्या होगा फिर हमारा curl z upon curl x, curl z का एक्स के रिस्पेक्ट में अगर हम डेरिवेटिव करेंगे तो वो यहाँ से तो पॉसिबल है नहीं, तो इसको हम एज इट इज़ रख लेंगे। तो ये हो गया हमारा इस तरीके से, ये सारी वैल्यू हमने यहाँ पे रख ली। Okay, two x into curl f upon curl u plus minus of y plus curl z upon curl x और ये curl f upon curl v equal to zero. ये मैंने आपको बता दिया किस तरीके से है। फिर सिमिलर तरीके से curl u upon curl y निकालेंगे हम, यहाँ से यू का वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो टू वाई आ जाएगा, ये टू वाई हमने यहाँ पे रख दिया, ठीक है। फिर similar curl v upon curl y करेंगे, अगर वी का वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो माइनस ऑफ एक्स आ जाएगा और प्लस में इसका वन आ जाएगा, इसका curl z upon curl y equal to zero. अब ये तो हो गई हमारी फोर्थ इक्वेशन, ये हो गई हमारी फिफ्थ इक्वेशन। हमें क्या करना है, फंक्शन एलिमिनेट, जो इक्वेशन है उसके अंदर ये फंक्शन एफ नहीं बचना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये वाली टर्म तो एक साइड रख लेंगे, उधर ले जाएंगे इस टर्म को, तो two x upon curl f upon curl u equal to minus of this, similar two y into curl f upon curl u equal to minus of this, ये हो जाएगा। उसके बाद हम इनको कर देंगे डिवाइड, तो जो हमारी ये फंक्शन वाले टर्म है वो हो जाएगी कैंसिल, टू से two cancel, x upon y equal to minus of y plus ये क्या हो गया पी, और ये क्या हो गया हमारा माइनस ऑफ एक्स प्लस में ये क्या हो जाता है क्यू। जो curl z upon curl x वो पी होता है, curl z upon curl y q होता है, तो इसकी वैल्यू हो गई, क्रॉस मल्टीप्लाई करी तो जो हमारा फंक्शन है वो एलिमिनेट हो चुका है। This is our required result. Okay, अब देखो next question, obtain partial differential equation by eliminating the arbitrary function from the following.
वही z हमें फ़ंक्शन दे रखा, सॉरी z हमें दे रखा है f of x y plus g of x by y. इसके अंदर से हमें क्या करना है, आर्बिट्रेरी फंक्शन, ये जो एफ और जी की वैल्यू ये एलिमिनेट करनी है। The given equation is this. फिर हम क्या करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे, वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे। फंक्शन दो हैं तो डबल डेरिवेटिव भी कर लेंगे ताकि हमारा एलिमिनेट हो जाए। ठीक है, इसका एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो curl z upon curl x equal to क्या हो जाएगा, f dash x y into में किसके रिस्पेक्ट में करें, एक्स के रिस्पेक्ट में, तो एक्स का तो वन और ये क्या हो जाएगा y plus g dash x by y into में इसका क्या होगा, एक्स का तो वन और वन बाई वाई कॉन्स्टेंट, तो ये आ गया हमारा इस तरीके से। जब हम इसका वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो क्या हो देख हो जाएगा, देखो curl z upon curl y equal to f dash of x y into में क्या हो जाएगा, एक्स क्योंकि वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, और g dash of x by y और एक्स तो कांस्टेंट रहेगा और वाई का minus of one by y square होता है ना, वन बाई वाई का minus of one by y square होता है डेरिवेटिव। देखो ऐसे माइनस वन पावर हो जाएगी, पावर आगे, पावर में से एक कम तो minus one upon y square हो जाते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, तो ये हो गया हमारा वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव। ओके, उसके बाद हमने क्या किया अभी तक, एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया है इस टर्म का, एक बार इसी टर्म का वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया है। एलिमिनेट तो अभी हुआ नहीं हमारा, तो हम क्या करें, सेकंड जो हमारी टर्म आई थी, जो हमारी इक्वेशन आई थी, उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें और थर्ड को वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें। अगेन मैंने आपको बताया था ना, इसको दो दो बार करेंगे इसको, तो वही इसका डबल डेरिवेटिव करेंगे तो क्या हो जाएगा, curl square z upon curl x square equal to f double dash of x y, और यहाँ पे एक और वाई आ जाएगा तो वाई का स्क्वायर प्लस में g dash x by y और एक और फिर वन बाई वाई आ जाएगा तो वन बाई वाई का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये टर्म होगी इस तरीके से। ओके, तो ये इतना हो गया। अब हम इसका वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो curl square z upon curl y square, इसका डबल डेरिवेटिव कर दो, f double dash x y into में एक एक्स आएगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस में। अब हमें किसके रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में करना, तो यहाँ पे भी एक वाई है तो इसमें you into we लगाना पड़ेगा। तो फर्स्ट फंक्शन का derivative g double dash x by y into में हमारा क्या हो जाएगा, वही minus of x upon y square, तो ये प्रोडक्ट हो जाएगी एक्स स्क्वायर अपॉन वाई की पावर फोर प्लस ये वाला फंक्शन एज it is, इसका डेरिवेटिव करो वाई के रिस्पेक्ट में, ये माइनस ऑफ एक्स तो एक तरीके से हमारा कांस्टेंट है तो वन बाई वाई स्क्वायर का करते हैं तो वाई की माइनस टू पावर आगे minus of two into y की minus three minus two upon y की पावर थ्री और माइनस एक्स है, माइनस माइनस प्लस तो टू एक्स अपॉन वाई की क्यूब, इस तरीके से हमारी ये टर्म हो गई। अब हमें क्या करना है इसके अंदर, हमें करना है फंक्शन एलिमिनेट। अब हम फंक्शन किस तरीके से एलिमिनेट करेंगे, अब देखो यहाँ पे और ये टर्म को अगर हमें सेम बनाना है तो हम फोर्थ वाली इक्वेशन उसको तो एक्स स्क्वायर से प्रोडक्ट कर दें और फिफ्थ वाली को वाई स्क्वायर से, तो ये कैंसिल नहीं हो जाएगी सब्ट्रैक्ट करते ही। तो हमने वही किया, इसको एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया और इसको वाई स्क्वायर के साथ। अगर हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर कर दें ये हो जाएगा, यहाँ पे वाई स्क्वायर कर देते हैं तो यहाँ पावर टू हो जाएगी, यहाँ पावर वन हो जाएगी। ठीक है, यही होगा।
अब देखो उसके बाद हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, अब इसको सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे भी सब्ट्रैक्ट, ठीक है। तो ये तो हो जाएगा कैंसिल, तो कर्ल स्क्वायर सॉरी इसकी भी तो एक्स स्क्वायर और वाई के साथ प्रोडक्ट करिए, तो x square curl square z upon curl x square minus of y square curl square z upon curl y square. अब देखो ये वाली टर्म भी तो बिल्कुल सेम है, तो ये भी कैंसिल हो गई, और ये क्या आ गया minus of two x upon y g dash x by y, तो ये टर्म हो गई हमारी। अब देखो हमने ये देखा कि हमारा ये वाला तो एलिमिनेट हो गया, लेकिन जी वाला फंक्शन तो अभी भी रह गया। अब हम क्या करें, जो हमारी एक एक, क्योंकि हमारी जो टर्म है ना वो इस तरीके की बचे जिसमें एक ही डेरिवेटिव है, तो हम एक डेरिवेटिव वाली टर्म का यूज़ करेंगे इसमें। जो ये इक्वेशन थी ना सेकंड, इसमें तो हम कर रहे हैं एक्स के साथ प्रोडक्ट, और जो हमारी थर्ड इक्वेशन है इसके अंदर हम कर रहे हैं वाई के साथ प्रोडक्ट। क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्योंकि जब हम इसको वाई से प्रोडक्ट कर देंगे ना तो यहाँ पे भी एक्स बाई वाई बच जाएगा, minus of x by y बच जाएगा, और जब हम यहाँ पे एक्स के साथ कर देंगे तो यहाँ पे एक्स बाई वाई हो जाएगा, तो ये फिर कैंसिल नहीं हो जाएंगे इस तरीके से करेंगे तो। इस वजह से हमने ऐसा किया है। तो देखो क्या कर दिया, इसकी पूरी की प्रोडक्ट एक्स के साथ कर दी यहाँ पे, तो एक्स वाई हो गया, ये एक्स बाई वाई हो गया, ठीक है। इसकी प्रोडक्ट पूरे की वाई के साथ कर दी, ये हो गया एक्स वाई, ये हो गया वाई, तो ये वाली कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। अब जो ये टर्म है वो ऊपर लिख लेते हैं हम, ये टर्म है हमारी x curl z upon curl x equal to f dash x y into x y plus g dash x by y x by y, ठीक है। ये हो गया। हम हम क्या करेंगे, इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब जब हम इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो साइन चेंज कर दो, माइनस माइनस, तो ये तो कैंसिल हो गया, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा x curl z upon curl x minus of y curl z upon curl y. ये क्या हो जाएगा माइनस और एक ये माइनस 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 प्लस, तो two g dash x by y x by y हो गया, तो हमारी ये टर्म आ गई। अब हम क्या करेंगे, सिंपल है बिल्कुल, ये एक माइनस की टर्म है, ये एक प्लस की टर्म है, इन दोनों को ऐड कर देंगे, या फिर हम बोल सकते हैं इसकी टर्म हमने यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है। तो फिर हमारे ये ऐड करते ही क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, और x square curl square z upon curl x square minus y square curl square z upon curl y square plus x curl z upon curl x minus y curl z upon curl y equal to zero आ गया। दोबारा देखो क्या किया, कुछ भी नहीं किया, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है। ये जेड दे रखा है इस तरीके से, एक बार इसका एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे, वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे, फिर जो टर्म आएंगे उनके डबल डेरिवेटिव करेंगे, ठीक है। जब हमने एक एक डेरिवेटिव किया था तो फर्स्ट टर्म को तो एक्स के साथ और दूसरी टर्म को वाई के साथ मल्टीप्लाई किया और एक इक्वेशन आई। जब हमने डबल डेरिवेटिव किया तो फर्स्ट टर्म को एक्स स्क्वायर के साथ और सेकंड टर्म को वाई स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई किया और फिर एक और टर्म आई। फिर जो ये दो टर्म आई उनमें हमने देखा इसकी वैल्यू तो ये है, इसमें पुट कर दी और आंसर आ गया। ओके, Obtained partial differential equation by eliminating the arbitrary function from the following. वही हमें z दे रखा है, इसमें से हमें क्या करना है, वही फंक्शन एलिमिनेट करना है सिमिलर तरीके से। तो हम क्या करेंगे, डेरिवेटिव कर देंगे एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दो तो curl z upon curl equal to f f dash x square minus y into इसका करो एक्स के रिस्पेक्ट में तो टू एक्स, इसका g dash x square plus y into में टू एक्स। अब इसका वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करो, curl z upon curl y equal to f dash x square y into में माइनस ऑफ वन प्लस में g dash x square plus y into में वन। तो ये हो गया हमारा डेरिवेटिव। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर से डेरिवेटिव करेंगे क्योंकि एलिमिनेट तो कुछ हुआ नहीं, ठीक है। देखो अब हम इसका कर रहे हैं दोबारा एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, तो curl square z upon curl x square equal to f double dash x square. देखो फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव तो f double dash x square minus y into में टू एक्स, और ये टू एक्स ऑलरेडी था, two x into two x four x square plus में ये वाली टर्म एज it is, इसका डेरिवेटिव टू एक्स का टू क्योंकि एक्स का वन हो गया, तो ये तो हो गया हमारा सॉल्व। उसके बाद ये फर्स्ट फंक्शन का derivative g double dash x square plus y into में इसका डेरिवेटिव टू एक्स और ये two x two two x into two x four x square, तो हमारी ये टर्म हो गई प्लस में ये वाली टर्म एज it is इसका डेरिवेटिव टू, तो हमारा ये हो गया इस तरीके से f double dash x square minus of y plus में g double dash x square y, यहाँ पे भी फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ पे भी फोर एक्स स्क्वायर, तो कॉमन लेके बाहर कर दिया। सिमिलर यहाँ पे भी टू कॉमन, यहाँ पे भी टू कॉमन, तो कॉम हमने यहाँ पे टू ले लिया और f dash x square minus y plus g dash x square plus y ये इस तरीके से हो गया, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब ये कॉमन तो हो गया, अब इसका वाई के रिस्पेक्ट में डबल डेरिवेटिव करेंगे तो curl square z upon curl y square, इसमें तो कुछ है ही नहीं तो you into we तो लगेगा नहीं, सिंपल हो जाएगा। डबल डेरिवेटिव करेंगे तो f double dash x square minus y into में माइनस वन आएगा, minus one into minus one plus one हो गया। इसका करेंगे तो g double dash x square plus y और इंटू में वाई का one, one into one one, तो हमारे पास क्या आ गया आप देखो, curl square z upon curl x square भी आ गया और curl square y upon sorry curl square z upon curl y square भी आ गया। इन दोनों की वैल्यू हमारे पास हो गई ये। अब ध्यान से देखो जो ये वाली टर्म है और ये वाली टर्म है बिल्कुल सेम है, तो इसकी जगह हम ये पुट कर सकते हैं ना, तो curl square z upon curl x square equal to curl square z upon curl y square into में four x square plus two into f dash x square minus y plus g dash x square plus y, ये हो गया, ठीक है। उसके बाद आप देखो जो ये वाली टर्म है, अगर इसमें से टू एक्स कॉमन ले लूँ मैं तो देखो क्या होगा, f dash x square minus of y plus g dash x square plus y, ठीक है। जो ये टर्म है और ये टर्म सेम तो है, अग तो मुझे इसकी वैल्यू चाहिए ना, क्योंकि हमें फंक्शन एलिमिनेट करना, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाई टू एक्स, तो two into one by two x curl z upon curl x, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखो हमारा आंसर आ चुका है, बस आ, हम क्या करेंगे टू से टू कैंसिल कर देंगे तो हमारा आंसर बन जाएगा curl square z upon curl x square equal to curl square z upon curl y square.
इंटू में फोर एक्स स्क्वायर प्लस में one by x curl z upon curl x. देखो ये टर्म बता दी थी मैंने आपको। उसके बाद क्या होगा, जो ये फोर एक्स हमारी जो टर्म है ये वाली टर्म हमने इस तरीके से ली, हमने पूरी, ताकि ये जो एक्स है ना ये नीचे ना रहे, इसलिए हमने पूरी टर्म को एक्स से प्रोडक्ट कर दिया। तो ये एक्स हो गया, यहाँ पे क्यूब हो गया, यहाँ पे कुछ नहीं रहा। मर्जी यहाँ तक छोड़ना तो यहाँ तक छोड़ दो, कोई ज़रूरी नहीं कि हमें एक्स से प्रोडक्ट करनी ही है, क्योंकि फंक्शन तो एलिमिनेट हो चुका था। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि obtain partial differential equation by eliminating the arbitrary functions from the following x y z equal to f i of x plus y plus z. देखो the given equation is x y z equal to phi of x plus y plus z. हमें क्या करना है, वही डिफरेंशिएट कर देंगे एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में और एक बार वाई के रिस्पेक्ट में। करो एक्स के रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में जब हम डिफरेंशिएट करेंगे तो वाई तो क्या है, कांस्टेंट ट्रीट होगा, तो बाहर first function as it is, second का curl z upon curl x plus z as it is, x का one equal to phi dash x plus y plus z into में एक्स का तो वन हो जाएगा, इसका जीरो, इसका curl z upon curl x. जब हम इसका वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स कांस्टेंट ट्रीट होगा, वाई जेड बच गए। First function as it is z का curl z upon curl y plus z as it is y का वन इक्वल्स टू में phi dash x plus y plus z, y के रिस्पेक्ट में इसका जीरो, इसका वन, इसका curl z upon curl y. तो ये हो गया, बिल्कुल ही ईजी था। उसके बाद हम क्या कर देंगे, इन टर्म्स को डिवाइड कर देंगे, डिवाइड करते ही फंक्शन एलिमिनेट, ये वाई इंटू, अब ध्यान से देखो क्या है, y into x curl z upon curl x क्या होता है, पी, तो इस तो इसको हमने पी लिख दिया, तो क्या हो गया वाई एक्स पी या फिर एक्स वाई पी, ये वाई इंटू करेंगे तो y z equal to one plus ये क्या है पी, एक्स इंटू वाई इसका मतलब होता है क्यू, तो ये हो गया x y q plus x z equal to one plus p. Similar अब हमें क्या करना है, सिंपल बस क्रॉस प्रोडक्ट कर देनी है, तो x y p plus y z into में वन प्लस क्यू, और इसके क्रॉस प्रोडक्ट इसके साथ, ये वन के साथ कर दिया हमने, ये हमारा क्यू के साथ प्रोडक्ट हो गया। सिंपल प्रोडक्ट किया, पी वाले इकट्ठे कर लिए, क्यू वाले इकट्ठे कर लिए, फिर यहाँ से जेड कॉमन ले लिया, तो ये हमारा हो गया आंसर। उसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है, obtain partial differential equation by eliminating the arbitrary function from the following z equal to, हमें ये दे रखा है। हम क्या करेंगे, वही एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में इसका कर देंगे डेरिवेटिव, तो कर दो curl z upon curl x equal to y f dash x plus में इसका वन हो गया, इंटू में था हमारा जी वाई, तो ये हो गया इस तरीके से। जब हम इसका वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो curl z upon curl y equal to y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो इसका वन हो जाएगा, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स हो जाएगा प्लस में x constant f dash sorry g dash y हो गया हमारे इस तरीके से। तो ये हो गया हमारा वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव। उसके बाद हमने क्या किया, जो वाई वाली टर्म है ना उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, curl square z upon curl x curl y, तो एफ डैश एक्स प्लस में जी डैश वाई हो गया इस तरीके से। फिर हमने क्या किया है, जो फोर्थ इक्वेशन है उसको प्रोडक्ट कर देंगे एक्स वाई से। देखो।
सबसे पहले एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया, वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया, उसके बाद आप सोचेंगे कि डबल डेरिवेटिव कर दे हम एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है, ये सोचेंगे आप। फिर आप ये सोचेंगे कि डबल डेरिवेटिव कर दे वाई के रिस्पेक्ट में, तो जब आप ऐसा करेंगे ना तो उससे आपका आंसर नहीं बनेगा। ओके, फिर हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि हम जो ये या तो हम इस वाले टर्म का वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दें या इस वाले टर्म का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दें, तो हमने वो कर दिया, ठीक है। तो ये जो टर्म आई थी एक तो हमारी जब हमने एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया था वो हम यहाँ लिख देते हैं, जो कि है curl z upon curl x equal to y f dash x plus g of y. एक हमारी आई है वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करने पे, एक वो आई है जब या तो हमने इसको वाई के रिस्पेक्ट में किया या फिर इसको एक्स के रिस्पेक्ट में किया तब, ठीक है। तो हमारी ये टर्म बन गई। अब हमें तो करना है एलिमिनेट फंक्शंस को। फंक्शंस को एलिमिनेट किस तरीके से करेंगे हम, अब ध्यान से देखना। अब जो ये वाली टर्म को हम जैसे g of g dash y तो हमारा आ, क्या है यहाँ पे, डैश नहीं है, जी वाई ही है। तो हमें क्या करना है, सिमिलर टाइप की इक्वेशन बनानी है इसके अंदर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस वाले इक्वेशन के अंदर तो किसकी प्रोडक्ट कर देंगे, जो हमारी ये सेकंड वाली इक्वेशन है एक्स के साथ, ताकि यहाँ पे क्या हो जाए एक्स वाई। एफ डैश वाली टर्म को हमें सेम बनाना है, ठीक है। और इस वाली टर्म की भी किसके साथ प्रोडक्ट, फिर ये एक्स वाई हो गए यहाँ पे, तो इस वाली टर्म की हमें किसके साथ प्रोडक्ट कर दी, एक्स वाई के साथ। और इस वाली टर्म की हमने किसके साथ प्रोडक्ट कर दी, यहाँ पे भी एक्स वाई के साथ, इसके वाई के साथ। देखो अब अगर इस पूरी की टर्म की हमने एक्स के साथ प्रोडक्ट करी तो यहाँ पे भी एक्स आएगा और यहाँ पे भी एक्स आएगा। इसकी वाई के साथ करिए तो यहाँ पे भी वाई आएगा, यहाँ पे भी वाई आएगा। इस पूरे के एक्स वाई के साथ करिए तो यहाँ पे एक्स वाई और यहाँ पे एक्स वाई। अब देखो उसके बाद हमने क्या किया है, देखो फोर्थ इक्वेशन की एक्स वाई के साथ प्रोडक्ट करी है, जो सेकंड इक्वेशन थी हमारी ये वाली, इसकी हमने एक्स के साथ प्रोडक्ट करी है, और जो थर्ड इक्वेशन उसकी वाई के साथ प्रोडक्ट करी है, ठीक है। तो हमारे पास देखो क्या आ गया, ये मैंने यहाँ पे बता ही दिया आपको, x y curl square z upon curl x y curl y x y f dash x plus में x y g dash y, ठीक है। एक हमारे पास ये वाली टर्म आई है और एक हमारे पास ये वाली टर्म आई है। उसके बाद हमने क्या किया, जो ये वाली दोनों टर्म है उनको कर दिया ऐड। जब हमने उनका ऐड किया तो x curl z upon curl x plus y curl z upon curl y equal to हमारा किसके इक्वल हो गया, एक्स वाई। इसमें से कॉमन आ जाएगा f dash x plus g dash y, और इसमें से कॉमन आ जाएगा हमारा, अच्छा इसमें कुछ नहीं कॉमन आएगा तो x of g y plus में y of g f x, इस तरीके से हमने लिख दिया इसको, ठीक है। तो हमारी ये टर्म हो गई। उसके बाद हमने क्या किया है, जो हमारा ये है ना x g of y plus y f of x, ये तो हमारे क्वेश्चन में ही दे रखा था किसके इक्वल है, जेड के इक्वल है, तो इसकी वैल्यू हमने जेड पुट कर दी। और ये हमारा क्या था, ये वाली जो हमारी टर्म थी वो हमारी थी curl square z upon curl x y, तो हमने यहाँ पे वो वैल्यू पुट कर दी, तो हमारा हो गया आंसर यहाँ से। And this is our required result.
आपकी मर्जी, कोई ज़रूरी नहीं आपको इसी तरीके से प्रोडक्ट करनी है। अगर कोई और तरीके से डिफ्रेंशिएट करके सॉल्व होता है तो वैसे भी हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे जो आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट है वो बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। एक्सरसाइज के क्वेश्चन भी अब तो मैंने आपको करा दिए हैं। ओके, आप बोलते थे कमेंट्स के अंदर कि एक्सरसाइज के क्वेश्चन चाहिए आपको, तो मैंने आपको करा दिए। ठीक है, thank you guys for watching my video. Please do like share and subscribe to my channel. Thank you so much.